कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि टेस्ट फॉर्मेट में हार्दिक पांड्या की वापसी होने वाली है। जी हां, हाल ही में आपने सोशल मीडिया पर हार्दिक पांड्या की कुछ फोटोज और वीडियोस देखी होंगी जिसमें उनको रेड बॉल से लाल गेंद से प्रैक्टिस करते हुए देखा गया था। लाल बॉल से प्रैक्टिस करना अमूमन उन्होंने संकेत दिए थे कि आने वाले समय में आप उनको Test Cricket में देख सकते हैं। अब कुछ रिपोर्ट सामने आ रही हैं जहां पर यह कहा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए हार्दिक पांड्या ने अपनी पैकिंग शुरू कर दी है। अब उनको ऑस्ट्रेलिया दौरे पर देखा जा सकता है। हम सभी जानते हैं कि साल के अंत में टीम इंडिया को सबसे बड़ी सीरीज बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी खेलनी है। रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया कंगारू दौरे पर जाएगी, जहां पर लगभग 30 साल के बाद दोनों देशों के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज होने वाली है। 22 नवंबर को पर्थ में पहला मुकाबला खेला जाएगा और डब्ल्यूटीसी के तीसरे चक्र को देखते हुए टीम इंडिया के लिए बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी बीजीटी काफी अहम हो जाती है, क्योंकि अगर टीम इंडिया को लगातार तीसरी बार डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेलना है तो उसके लिए टीम इंडिया को इस दौरे पर अच्छा परफॉर्मेंस करना पड़ेगा। और टीम इंडिया अच्छा परफॉर्मेंस कब कर पाएगी? जब उनका middle order, lower middle order establish होगा, यानी कि हार्दिक पांड्या का अगर कमबैक देखने को मिलता है तो उसका फायदा टीम इंडिया को 100% देखने को मिल सकता है। खैर, सूत्रों के हवाले से खबर सामने आ रही है कि हार्दिक पांड्या अक्टूबर में Ranji Trophy का पहला राउंड खेल सकते हैं। वो बड़ौदा की टीम की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे, ऐसी खबरें चल रही हैं लगातार सोशल मीडिया पर। और सूत्र भी ये लगातार खबरें बता रही हैं कि हार्दिक पांड्या ने अपनी टीम बड़ौदा क्रिकेट टीम को ये बोला है कि वो Ranji Trophy खेलने के लिए तैयार हैं, यानी कि वो अपकमिंग सीजन के लिए गियर अप हो चुके हैं। नेट्स पर उनको प्रैक्टिस करते हुए देखा जाता है, बॉलिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं, बैटिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं। लगातार रेड बॉल से हार्दिक पांड्या नेट्स पर एक्टिव हैं, यानी कि वो Ranji Trophy खेलने के लिए बिल्कुल एक्साइटेड हैं। और हाल ही में BCCI की तरफ से कई सारे नियम्स भी लागू किए गए, कई सारे बयान भी हमारे सामने आए, जहां पर जय शाह ने भी कहा था कि अगर आपको टीम इंडिया में कमबैक करना है किसी प्लेयर को तो उसको डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना पड़ेगा। हाल ही में ईशान किशन को डोमेस्टिक क्रिकेट देखते हुए खेलते हुए देखा गया, श्रेयस अय्यर डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहे हैं, सूर्य कुमार यादव भी दिलीप ट्रॉफी में एक्टिव हैं और अब बारी है हार्दिक पांड्या की, जो कि Ranji Trophy खेलने के लिए बेहद एक्साइटेड है। वैसे माना जा रहा है कि अगर हार्दिक पांड्या का Ranji Trophy के पहले राउंड में अच्छा परफॉर्मेंस रहा तो उनको न्यूजीलैंड टेस्ट सीरीज के लिए भी टीम इंडिया में मौका मिल सकता है। हार्दिक पांड्या जो कि one day cricket, T twenty cricket में लगातार टीम इंडिया के साथ एक्टिव हैं, उनका परफॉर्मेंस भी शानदार देखने को मिल रहा है। T twenty world cup champion बनाने में हार्दिक पांड्या ने देश को एक अहम भूमिका भी निभाई थी, लेकिन अब बारी रेड बॉल क्रिकेट की है। लगभग छः साल से हार्दिक पांड्या ने भारत के लिए Test Cricket नहीं खेला है। 2018 में इंग्लैंड दौरे पर हार्दिक ने अपना आखिरी टेस्ट मैच खेला था। अगर हार्दिक के Test Cricket के आंकड़ों की बात करें, भारतीय टीम के स्टार ऑलराउंडर, भारतीय टीम के बेन स्टोक्स हार्दिक पांड्या ने अब तक Test Cricket में कुल 11 मुकाबले खेले हैं। उनके बैटिंग आंकड़ों की बात करें तो ऑलमोस्ट 32 के औसत के साथ उन्होंने 532 रन बनाए, जिसमें उनके बल्ले से चार अर्धशतक और एक शतक देखने को मिला। Test Cricket में हार्दिक 12 छक्के भी लगा चुके हैं और अगर बतौर गेंदबाज बात की जाए तो 11 मैचों में उनका जो एवरेज है वो इकतीस दशमलव जीरो पाँच का है और हार्दिक ने सत्रह विकेट चटकाए हैं। अट्ठाईस रन देकर पाँच विकेट लेना उनका इंग्लैंड की सरजमी पर सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस भी था। भारत और न्यूजीलैंड दौरे की बात करें तो न्यूजीलैंड की टीम को अक्टूबर में तीन मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए भारत के दौरे पर आना है, जहां पर पहला मुकाबला 16 अक्टूबर से लेकर 20 अक्टूबर के बीच बेंगलुरु के स्टेडियम में खेला जाएगा। फिर न्यूजीलैंड और भारत के बीच दूसरा मुकाबला पुणे में होगा, जो कि 24 अक्टूबर से 28 अक्टूबर के बीच खेला जाएगा। और सीरीज का तीसरा मुकाबला 1 नवंबर से 5 नवंबर के बीच मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम में होने वाला है। अब वाकई में अगर हार्दिक पांड्या का डोमेस्टिक क्रिकेट में रणजी ट्रॉफी में अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है तो क्या पता ऑस्ट्रेलिया दौरे से पहले उनको न्यूजीलैंड सीरीज में भी, घरेलू सीरीज में भी खेलने का मौका मिले। क्या पता हार्दिक पांड्या कोई एक टेस्ट मैच खेलते हुए नजर आए। बेंगलुरु टेस्ट मैच खेलने की संभावना मुझे कम लगती है क्योंकि रणजी ट्रॉफी की तैयारी करनी है, लेकिन हो सकता है कि आखिरी के दो टेस्ट मैच हार्दिक पांड्या को आप खेलता हुआ देखें। लेकिन अगर न्यूजीलैंड सीरीज में नहीं और रणजी ट्रॉफी में उनका परफॉर्मेंस फिर भी अच्छा रहा तो शायद आप उनको ऑस्ट्रेलिया दौरे पर ज़रूर देखेंगे। ऑस्ट्रेलिया दौरे की फ्लाइट पर आपको हार्दिक पांड्या ज़रूर ज़रूर नजर आ सकते हैं। हार्दिक पांड्या के टेस्ट कमबैक को लेकर आपकी क्या राय है? क्या वाकई में हार्दिक पांड्या को टेस्ट टीम में आना चाहिए? क्या हार्दिक के आने से टीम इंडिया को स्टेबिलिटी मिलेगी? क्या हार्दिक के आने से टीम इंडिया का लोअर मिडिल ऑर्डर और एक ऑलराउंडर की कमी पूरी हो जाएगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को हार्दिक पांड्या के फैंस तक ज़रूर पहुंचाएं।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।